नमस्कार दोस्तों, सीजी सरकारी जॉब यूटूब चैनल में आप लोग का स्वागत है आज ही जुड़ों हम बात करने वाले 36 वर के बिजलीवी भाग में 164 पदों पर भरती के लिए विज्यापन जारी करते हैं तो इन पदों के लिए कौन को नवेधन कर सकते हैं सेक्यूरी के उग्यता क्या होनाची कि इस प्रकार से आप लोग का चैन किया जाएगा दोस्तों मैं आप लोग को पूरी डिटेल से जुड़ों में इसी के बारे में जानकारी देने वाला हूँ अगर आप लोग अभी तक चैनल में नहें तो चैनल को सस्क्राइब की जर बेल आइकन को जुरू दोबायता कि ऐसी काम की उडियो आप लोगों तक पहुँच सके तो वीडियो को सुरू करते हैं विग्यापन जारी के गए गए 36 गर स्टेट पावर जनरेशन कम्में लिमिटेड के द्वारा जिसके अंतरगर दोसो एक सो चौसर पदो पर अप्रेंटिसिप एक्ट के तहत भरती के लिए विग्यापन जारी के गए हैं 36 गर स्टेट पावर जनरेशन कम्में लिमिटेड द्वारा वर्स 2023 से 24 के लिए निमन लिखित विशयों में इस नाताग डिप्लोमा योग्यता धारी को एक वर्स ये अप्रेंटिसिप पर सिक्षड के लिए ये भरती किया जाना है दोस्तों आप लोग यहाँ पर पत का नाम देख सकते हो कौन कौन सा पदों पर भरती किया जाएगा Civil Engineer के 6 पत पर भरती किया जाएगा Mechanical Engineer के 30 पत Electrical Engineer के 25 पत सि नातक Apprentice के लिए 66 पतों पर भरती किया जाएगा 만ता प्राफ संसा या विश्य विद्याला से समधित विशाइ में Engineering या फिट टेकनोलजी में इस नातक Graduate की उपाधी होने चाहिए और आप लोगों को प्रतिमा 9000 रुपे वेतन दिया जाएगा डिप्लोमा एप्रेंटिस के लिए सिविल इंजिनियर में 6 पत पर भरती किया जाएगा मेकैनिकल के इंजिनियर में 30 पत, इलेक्टिकल इंजिनियर में 25 पत पर भरती किया जाएगा Electronic CS या IT के 6 पत पर भरती किया जाएगा इस प्रकार से दोस्तों डिप्लोमा में भी 67 पतों पर भरती किया जाएगा और इसके लिए सेक्षडी क्यों ग्यता माग यह राज्य के तकनीकी बोर्ड या फिर मानता प्रापसंसा से संबंदित संकाय में डिप्लोमा होना चाहिए प्रतीमा वेतन दिया जाएगा 8000 रुपे इसी प्रकार Bachelor of Science, Bachelor of Computer, Application, Bachelor of Business Administration के लिए 30 पत पर भरती किया जाएगा और इसके लिए सेक्षडी के उग्यता होना चाहिए अंता प्रापसंसा या फिर विष्व विद्याले से संबंदित विष्व में इसनाता ग्रैजुएट के उपाधी होना चाहिए और आप लोग को प्रतीमा 9000 रुपे वेतन दिया जाएगा तो दोस्तों या आप लोग के लिए बहुत अच्छा मौका है अब दोस्तों बात के लेते हैं चैन प्रिक्रिया के बारे में किस प्रकार से आप लोग का चैन किया जाएगा तो फाइनली दोस्तों आप लोगों से कोई एक्जाम या परिक्षा नहीं लिया जाएगा जो भी अभ्यारती है उनका चैन जो है Secretary के उग्यत्म प्राग्त अंके अधार पर साक्षьत कार लिया जाएगा उसी के अधार पर आप लोगा चैन किया जाएगा आप लोग यहाँ पर डिटिल से जानकारी प्राप्त कर सकते हो यहाँ पर point Vise बतायागा आप लोग का जो चैन है वो किस प्रकार से किया जाएगा और बहुत ही महत्पुर इंपॉरेंट पॉइंट दोस्तो जो आप लोग को जानना बहुत जरूरी है आप लोग यहां पर पॉइंट नमबर नव पढ़ सकते हो अवेदन पत्रे के साथ में कौन-कौन सा दस्तावेट डोकॉमेंट अटेच करना है सलन करना है यहां पर डिटील से बतायागे है दोस्तो यह सभी दस्तावेट डोकॉमेंट अवेदन पत्र के साथ अटेच करके सलन करके दिये गए पते पर आप लोग को भेज देना है और जो भी इक्चुक अभ्यारती इन पदों के लिए अव अधिक जानकारी ची तो आप लोग यहां पर देख सकते हो ओफीसियल वेबसाइट का यहां लिंक दिया गया है यहां पर जाके आप लोग ओफीसियल नोटिफिकेशन विग्यापन डाउनलोड करके इसके बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हो तो दोस्तों गयापन से संबंदीत या फिर अन्य भरतित समझत अगर आप लोगों के पास कोई भी सवाल है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद